हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये घटना चक्र हिस्ट्री का डिस्कशन है और हम लोग मध्यकालीन भारतीय इतिहास को DISCUSS करें, जिसमें हमारा टॉपिक चल रहा है भक्ति और सूफी आंदोलन। इससे पहले वाले सेशन में प्रश्न संख्या 15 तक ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है। आज का जो सेशन है प्रश्न संख्या 16 से स्टार्ट करेंगे। लेकिन डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न संख्या 16 पूछा गया है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन है, इन दोनों में से कौन सा कथन सत्य है आपको बताना है। पहला है, बीजक संत दादू दयाल के उपदेशों का एक संकलन है। थ्योरी में हम लोगों ने DISCUSS किया था, बताइए सही है या गलत। दूसरा, पुष्टि मार्ग के दर्शन को माधवाचार्य ने प्रतिपादित किया, इसके बारे में भी हम लोगों ने DISCUSS किया है। तो इससे पहले वाला जो सेशन है उसको एक बार या दो बार रिवाइज कर लीजिए ताकि आपको आगे का जो भी प्रश्न है काफी आसान लगे। तो देखिए इसमें न तो पहला और न ही दूसरा सही है, डी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। कैसे? बीजक संत कबीर के उपदेशों का संकलन है जो कबीर पंथी संप्रदाय के मानने वालों का पवित्र ग्रंथ है। पुष्टि मार्ग वैष्णव संप्रदाय के अंतर्गत आता है। पुष्टि मार्ग का दर्शन वल्लभाचार्य के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। दोनों कथनों के असत्य होने के कारण विकल्प जो डी है वो सही हो जाता है। सत्रह, निम्नलिखित में से किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया? किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का जो है प्रयोग किया, सबसे पहले हिंदी का प्रयोग? तो इसका सही जवाब हो जाएगा, याद रखिएगा, रामानंद ने, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट ऑप्शन है। उत्तर भारत में रामानंद भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक या प्रथम प्रवर्तक थे, जिनका जन्म बारह सौ निन्यानवे में प्रयाग के कान्यकुब्ज ब्राह्मण परिवार में हुआ था। कान्यकुब्ज ब्राह्मण परिवार, प्रयाग और वाराणसी में उन्होंने शिक्षा प्राप्त की थी। ये सगुण ईश्वर में विश्वास करते थे। इन्होंने भक्ति को मोक्ष का एकमात्र साधन स्वीकार करते हुए राम सीता की उपासना का आदर्श समाज के सामने रखा। इन्होंने सर्वप्रथम अपने संदेश का प्रचार हिंदी भाषा में किया। रैदास का जन्म वाराणसी में, तुलसीदास का जन्म चित्रकूट यानी राजा, राजापुर में और कुंभन दास का जन्म ब्रजभूमि यानी मथुरा के आसपास में हुआ था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न संख्या 18 है, 18 नंबर। मध्यकालीन भारत के निम्नलिखित में से किस संत का जन्म प्रयाग में हुआ था? मध्यकालीन भारत के निम्नलिखित में से किस संत का जन्म भारत में हुआ था?
तो याद रखिएगा रामानंद का, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। 19 नंबर है कबीर शिष्य थे। कबीर किसके शिष्य थे? कबीर शिष्य थे रामानंद के, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। कबीर रामानंद के 12 शिष्यों में से प्रमुख थे। लोक परंपरा के अनुसार उनका जन्म किसी विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से वाराणसी के समीप हुआ तथा पालन पोषण एक जुल्हा दंपति नीरू और नीमा ने किया था। नीरू और नीमा। 20 नंबर है बीजक का रचयिता कौन है? बीजक के रचयिता कौन है? बीजक के रचयिता है कबीर। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। बीजक के रचयिता कबीर हैं। यह कबीर पंथी संप्रदाय के अनुयायियों का मुख्य धार्मिक ग्रंथ है जिसमें कबीर के दोहों का संकलन है। 21 कबीर एवं धर्मदास के मध्य संवादों के संकलन का शीर्षक है। कबीर एवं धर्मदास के मध्य संवादों के संकलन का शीर्षक है। 21 का सही जवाब हो जाएगा अमरमूल, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। शबद, साखी और रमैनी कबीर की रचनाएं हैं, परंतु धर्मदास के साथ कबीर के संवादों का संकलन अमरमूल शीर्षक के अंतर्गत प्राप्त होता है। 22 नंबर, मलुकदास एक संत कवि थे। मलुकदास एक संत कवि थे। याद रखिएगा मलुकदास एक संत कवि थे। सही जवाब है कड़ा के। किसके? कड़ा के। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। मलुकदास कड़ा के संत कवि थे। संत मलुकदास का जन्म लाला सुंदर दास खत्री के घर में पंद्रह ईस्वी में उत्तर प्रदेश के कड़ा यानी वर्तमान उत्तर प्रदेश का कौशाम्बी जिला में हुआ था। ठीक है, कौशाम्बी जिला। संत घासीदास के पिताजी का क्या नाम था? तेईस नंबर, संत घासीदास के पिताजी का नाम क्या था? याद रखिएगा महंगू, यानी डी ऑप्शन। अगर बात करें तो गुरु घासीदास का जन्म दिसंबर 1756 में छत्तीसगढ़ के बलौदा बाजार भाटपारा जिले के गिरौदपुरी गांव में हुआ था। उनके पिता महंगूदास और माता अमरौतिन थी। अमरौतिन। चौबीस, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालानुक्रम है? निम्नलिखित में से कौन एक सही कालानुक्रम है? सही जवाब हो जाएगा शंकराचार्य रामानुज चैतन्य। कौन सही कालानुक्रम है? तो अगर बात करें तो शंकराचार्य, इसके बाद रामानुज, इसके बाद चैतन्य, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। आदि शंकराचार्य का काल जो है लगभग आठवीं शताब्दी है। रामानुज का काल एक हजार सत्रह से एक हजार एक सौ सैंतीस ईस्वी तक और चैतन्य का काल जो है एक हजार चार सौ छियासी से एक हजार पांच सौ तैंतीस ईस्वी तक था। पच्चीस नंबर है, निम्न में से भक्ति संतों का सही तैथिक अनुक्रम चुनिए, कालानुक्रम चुनिए। निम्न में से भक्ति संतों का सही तैथिक अनुक्रम चुनिए। इसका सही जवाब क्या होगा आपको बताना है। देखिए अगर बात करें तो इसका सही जवाब हो जाएगा पहला कबीर, इसके बाद गुरु नानक, इसके बाद चैतन्य, इसके बाद मीराबाई। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। कबीर का जो समय है तेरह सौ अंठानवे से पंद्रह सौ अट्ठारह, गुरु नानक का चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ उनचालीस, चैतन्य का चौदह सौ छियासी से पंद्रह सौ तैतीस, मीराबाई का चौदह सौ अंठानवे से पंद्रह सौ छियालीस। छब्बीस नंबर है, भगवान शिव की प्रतिष्ठा में कितने ज्योतिर्लिंग स्थापित हैं? भगवान शिव की प्रतिष्ठा में कितने ज्योतिर्लिंग स्थापित हैं? तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन बारह। कहां कहां पर आपको मालूम है, थ्योरी में हम लोगों ने DISCUSS किया था। चलिए इसको दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। भगवान शिव की प्रतिष्ठा में भारत के विभिन्न भागों में बारह जो है, बारह ट्वेल्व ज्योतिर्लिंगों की स्थापना की गई है, बारह ज्योतिर्लिंग। और ये जो ज्योतिर्लिंग है, केदारनाथ, विश्वनाथ, काशी विश्वनाथ, वैद्यनाथ, महाकालेश्वर, ओंकारेश्वर, नागेश्वर, सोमनाथ, त्रयंबकेश्वर, घृणेश्वर, भीमाशंकर, मल्लिकार्जुन और रामेश्वरम। सत्ताईस नंबर है, रामानुज के अनुयायियों को कहा जाता है। रामानुज के अनुयायियों को कहा जाता है। सही जवाब है वैष्णव, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। भक्ति आंदोलन के प्रचारक प्रसिद्ध वैष्णव आचार्य रामानुज ने जो है सगुण ईश्वर की उपासना पर बल दिया। उनका मत विशिष्टाद्वैत कहा जाता है। उनके अनुयायी वैष्णव कहलाए, उनके अनुयायी वैष्णव। अट्ठाईस, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान गुरु नानक का जन्म स्थल था? कौन सा स्थान गुरु नानक का जन्म स्थल था? सही जवाब है ननकाना, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ननकाना का या ननकाना गुरु नानक का जन्म स्थल था। उक्त स्थान पर इसका जन्म 15 अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ था। यह पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के ननकाना साहिब जिले में स्थित है। गुरु नानक की मृत्यु पंद्रह सौ उनचालीस में डेरा बाबा नामक जो है यानी करतारपुर पाकिस्तान नामक स्थान पर हुई थी। उनतीस, जिसके शासन में गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की वह कौन था? जिसके शासन में गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की वह कौन था?
सही जवाब है सिकंदर लोदी, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। गुरु नानक ने सिख धर्म की स्थापना सिकंदर लोदी के समय में की थी। नानक एकेश्वरवाद में विश्वास करते थे तथा निर्गुण ब्रह्मा की उपासना पर बल देते थे। उनका मानना था कि ईश्वर एक है, वह निर्गुण और निरंकार है, वह अवतारवाद में विश्वास नहीं करते थे। तीस नंबर है, ईश्वर केवल मनुष्य के सद्गुण को पहचानता है तथा उसकी जाति नहीं पूछता। आगामी दुनिया में कोई जाति नहीं होगी। यह सिद्धांत किस भक्ति संत का है? ईश्वर केवल मनुष्य के सद्गुण को पहचानता है तथा उसकी जाति नहीं पूछता। आगामी दुनिया में कोई जाति नहीं होगी। यह सिद्धांत किस भक्ति संत का है? इसका सही जवाब हो जाएगा, याद रखिएगा, सही जवाब है नानक का। ठीक है, नानक। देखिए, गुरु नानक का कहना है कि ईश्वर व्यक्तियों के गुणों को जानता है पर वह उसकी जाति के बारे में नहीं पूछता, क्योंकि दूसरे लोक में कोई जाति नहीं है। गुरु नानक ने गुरु का लंगर नाम से मुक्त सामुदायिक रसोई की शुरुआत की। उनके अनुयायी किसी की भी जो है जाति पर ध्यान दिए बिना एक साथ भोजन करते थे। मीराबाई समकालीन थी। मीराबाई समकालीन थी। अगर बात करें तो मीराबाई मेड़ता के रतन सिंह राठौड़ की इकलौती पुत्री थी। इनका जन्म चौदह सौ अंठानवे में मेड़ता के कुदकी नामक ग्राम में हुआ था। इनका विवाह उदयपुर के प्रसिद्ध शासक राणा सांगा के ज्येष्ठ पुत्र युवराज भोजराज से हुआ था, किंतु विवाह के कुछ ही वर्षों के बाद राजकुमार भोजराज का परलो-, परलोकवास हो गया। पति के मृत्यु के बाद उन्होंने अपना समूचा जीवन जो है पूरा जीवन कृष्णा के भक्ति में अर्पित कर दिया। ये महाकवि तुलसीदास ये महाकवि तुलसीदास गुरु नानक और चैतन्य महाप्रभु के समकालीन थी, जबकि रामकृष्ण परमहंस इनके समकालीन नहीं थे। 32 है, प्रसिद्ध भक्त कवित्री मीरा के पति का नाम क्या था? प्रसिद्ध भक्त कवित्री मीरा के पति का नाम क्या था? तो देखिए, अगर बात करें इनके पति का नाम था, याद रखिएगा सही ऑप्शन हो जाएगा राजकुमार भोजराज, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट ऑप्शन है। 33, राग गोविंद के रचनाकार हैं। राग गोविंद के रचनाकार हैं। अगर बात करें तो राग गोविंद के रचनाकार हैं मीराबाई, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। मीराबाई हिंदू आध्यात्मिक कवित्री थी, जिनके भगवान श्री कृष्ण के पति, प्रति जो है श्री कृष्ण भगवान के प्रति समर्पित भजन उत्तर भारत में लोकप्रिय है। इनके द्वारा रचित ग्रंथ है नरसी जी का मायरा, गीत गोविंद टीका, राग गोविंद और राग सोरठा के पद। इसके अतिरिक्त उनके गीतों का संकलन मीराबाई की पदावली नामक ग्रंथ में किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न संख्या 34, निम्नलिखित संतों को उनके काल क्रमानुसार नियोजित कीजिए। निम्नलिखित संतों को उनके काल क्रमानुसार नियोजित कीजिए।
तो देखिए अगर बात करें तो नामदेव, इसके बाद कबीर, इसके बाद नानक और इसके बाद मीराबाई, यानी सी ऑप्शन। कबीर, कबीरदास का जो समय है तेरह सौ अंठानवे से पंद्रह सौ अट्ठारह ईस्वी, नामदेव का काल 1270 से 1350 ईस्वी, मीराबाई का समय चौदह सौ अंठानवे से पंद्रह सौ छियालीस ईस्वी, गुरु नानक देव का समय चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी के बीच। तो इस प्रकार सी इसका सही जवाब हो जाएगा। 35 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन इस्लाम से प्रभावित था? कौन इस्लाम से प्रभावित था? तो याद रखिएगा जो इस्लाम से प्रभावित था वो कौन है? ये मीराबाई नहीं, ठीक है, इस्लाम से जो प्रभावित था वो कौन है? सही जवाब हो जाएगा, याद रखिएगा नामदेव। ये तो चैतन्य, मीराबाई और वल्लभाचार्य सगुण संत के रूप में कृष्ण भक्ति के उपासक थे, जबकि नामदेव निर्गुण संत थे। नामदेव मूर्ति पूजा, व्रत, उपास, उपवास, तीर्थ यात्रा और कठोर शरीर साधना के मार्ग के खिलाफ थे। इस दृष्टि से वे इस्लाम से प्रभावित प्रतीत होते हैं। 36 निम्नलिखित भक्ति संतों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित भक्ति संतों पर विचार कीजिए। इनमें से कौन उस समय उपदेश देता या देते थे जब लोदी वंश का पतन हुआ और बाबर सत्तारूढ़ हुआ? इनमें से कौन उस समय उपदेश देता या देते थे जब लोदी वंश का पतन हुआ और बाबर सत्तारूढ़ हुआ? इसका सही जवाब हो जाएगा, याद रखिएगा, गुरु नानक, यानी केवल बी, केवल दूसरा। दादू दयाल का समय 1544 ईस्वी से 1603 ईस्वी के बीच था। गुरु नानक का समय चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ उनचालीस, त्यागराज का समय सत्रह सौ सड़सठ से अठारह सौ सैंतालीस। यह भक्ति मार्गी कवि और कर्नाटक संगीत के महान संगीतज्ञ थे। लोदी वंश का पतन 1526 ईस्वी में हुआ, जब बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी को पराजित कर दिया था। उस समय गुरु नानक उपदेश देते थे। 37 सूची वन सूची टू के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चुनिए। सूची वन सूची टू के साथ आपको मिलान करना है। तो चलिए, नामदेव का जो व्यवसाय था, नामदेव कौन थे? नामदेव दर्जी थे। याद रखिएगा, कबीर जुलाहा परिवार से या जुलाहा थे। और रविदास ये क्या थे? रविदास मोची थे। और सेना जो थे वो नाई थे, बार्बर, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। नामदेव दर्जी थे, कबीर जुलाहा थे, रविदास मोची, सेना नाई। अड़तीस, चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से संबंधित हैं? चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से संबंधित हैं?
तो इसका सही जवाब हो जाएगा वैष्णव, यानी ऑप्शन ए। चैतन्य वैष्णव संप्रदाय के अंतर्गत कृष्ण भक्ति से संबंधित थे। चैतन्य के बचपन का नाम निमाई था। चैतन्य ने कृष्णा को या कृष्ण को अपना आराध्य बनाया, उन्हीं की भक्ति का प्रचार किया। बहुत दिनों तक उन्होंने वृंदावन में भी निवास किया। नदिया आकार नदी सॉरी नदिया आकर नदिया आकर इन्होंने जो है कीर्तन जुलूसों का जो है आयोजन किया और गलियों में घूम घूम कर कृष्ण लीलाओं का इन्होंने कीर्तन किया करते थे। इन्होंने कीर्तन किया कहा? गलियों में घूम घूम कर। थर्टी नाइन है, तुलसीदास किसके समकालीन थे? तुलसीदास किसके समकालीन थे? तो अकबर और जहांगीर के। तुलसीदास किसके समकालीन थे? अकबर और जहांगीर के, याद रखिएगा। इसके बारे में अगर बात करें तो सुप्रसिद्ध भक्त संत कवि गोस्वामी तुलसीदास अकबर और जहांगीर के समकालीन थे। तुलसीदास के जीवन काल में हुमायूं, अकबर और जहांगीर मुगल बादशाह थे। तुलसीदास ने अनेक ग्रंथ लिखे जिनमें रामचरितमानस और विनय पत्रिका सर्वोत्तम है। तुलसीदास का दरबार से कोई संबंध नहीं था। उन्होंने अपना अधिकांश जीवन वाराणसी में ही बिताया। अबुल फजल ने आईन अकबरी में इनका नामोल्लेख किया है। रामचरितमानस नामक ग्रंथ के रचयिता कौन थे? रामचरितमानस नामक ग्रंथ के रचयिता थे, सही जवाब है Tulsidas, option A. Option A बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। रामचरितमानस की रचना गोस्वामी तुलसीदास ने अवधी भाषा में की थी। 41 निम्न में से कौन सी रचना संत तुलसीदास की नहीं है? कौन सी रचना संत तुलसीदास की नहीं है? तो आपको मालूम है सही जवाब हो जाएगा साहित्य रत्न, डी ऑप्शन। गोस्वामी तुलसीदास के द्वारा रचित 12 ग्रंथ प्रसिद्ध है, जिनमें पांच बड़े और सात छोटे ग्रंथ है। बड़े ग्रंथों में दोहावली, गीतावली, कवितावली, रामचरितमानस, विनय पत्रिका है। इसके अलावा पार्वती मंगल, जानकी मंगल, भैरव रामायण और वैराग्य संदीपनी, कृष्ण गीतावली आदि छोटे ग्रंथ हैं। साहित्य रत्न गोस्वामी तुलसीदास की रचना नहीं है। 42 है, विनय पत्रिका के रचयिता कौन है? विनय पत्रिका के रचयिता बताइए। तो ध्यान दीजिएगा, विनय पत्रिका के रचयिता हैं तुलसीदास, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। 43 निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है? तो सही जवाब है रसखान का संबंध रसिक प्रिया से दिया गया, जो कि सही सुमेलित नहीं है। रसिक प्रिया आचार्य केशवदास की प्रसिद्ध रचना है। रसिक प्रिया किसकी रचना है? केशवदास की। केशवदास की अन्य प्रमुख रचनाएं रामचंद्रिका एवं कवि प्रिया है। इसके बाद 44 है, निम्नलिखित में से कौन वारकरी संप्रदाय का संत था? कौन वारकरी संप्रदाय का संत था? तो याद रखिएगा सही जवाब हो जाएगा वारकरी संप्रदाय का जो संत था नाम है नामदेव। नामदेव याद रखिएगा, सी ऑप्शन। वारकरी संप्रदाय के रूप में प्रसिद्ध विचारधारा की गौरवशाली परंपरा की स्थापना में नामदेव की भूमिका प्रमुख रही है। विसोबा खेचर ने उन्हें रहस्यवादी जीवन की दीक्षा दी और ईश्वर के सर्वव्यापी स्वरूप से परिचित कराया। फोर्टी, फोर्टी फाइव है, वारकरी संप्रदाय की मुख्य आठ पीठ अवस्थित है। वारकरी संप्रदाय की मुख्य पीठ अवस्थित है, तो सही जवाब पंढरपुर में, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। वारकरी संप्रदाय की मुख्य पीठ महाराष्ट्र के पंढरपुर में है। इस संप्रदाय के संस्थापकों में ज्ञानेश्वर का नाम अग्रगण्य है। अन्य संतों में नामदेव व तुकाराम का नाम आता है। वारकरी संप्रदाय में विठोबा की पूजा की जाती, वारकरी अगर बात करें तो वारकरी संप्रदाय में किसकी पूजा की जाती थी? विठोबा की, जिन्हें कृष्ण का अवतार माना जाता था। 46 है, भक्त तुकाराम कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? भक्त तुकाराम कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? सही जवाब हो जाएगा जहांगीर के, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। तुकाराम का काल जो है 1608 से 1650 ईस्वी के बीच माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि 1608 ईस्वी में जन्मे संत तुकाराम 1650 ईस्वी में अदृश्य हो गए। मुगल शासकों में 1608 से 1650 ईस्वी के बीच दो शासकों का कार्यकाल आता है, एक जहांगीर का, दूसरा शाहजहां का। विकल्प में शाहजहां नहीं है, अतः जहांगीर अभिष्ट विकल्प हो जाएगा। 47 है, निम्नलिखित में से कौन भक्ति आंदोलन का प्रस्तावक नहीं था? कौन भक्ति आंदोलन का प्रस्तावक नहीं था? तो भक्ति आंदोलन का जो प्रस्तावक नहीं था, सही जवाब है नागार्जुन, यानी ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। याद रखिएगा, दो लाइन है इसके बारे में देख लेते हैं। तुकाराम, त्यागराज और वल्लभाचार्य, ठीक है, तुकाराम, त्यागराज और वल्लभाचार्य मध्यकालीन भक्ति आंदोलन से संबंधित है, जबकि नागार्जुन ईसा की प्रथम या द्वितीय शताब्दियों में शून्यवाद के संस्थापक थे। इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में बचे हुए प्रश्नों को हम लोग कवर करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहें। आप लोगों का प्रतिक्रिया हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण होता है। जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप लोग ज्वाइन कीजिए और प्लीज हमें सपोर्ट कीजिए। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।